हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं दोस्तों एक बार gk पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है फॉर ssc cgl। लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को भर भर के यहाँ पे गुड आफ्टरनून, जल्दी जल्दी से एक बार जल्द सभी लोग क्या करेंगे, शेयर कर देंगे, जिससे सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सकें। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग इसको मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट है, कई जीत बाकी है कई हार बाकी है, कई जीत बाकी है कई हार बाकी है, अभी जिंदगी का पूरा सार बाकी है। यहां से चले हैं नई मंजिल की ओर, यहां से चले हैं नई मंजिल के लिए, ठीक है। यह तो एक पन्ना था, अभी तो पूरी की पूरी किताब बाकी है। सीधी सी बात है दोस्तों, अभी तो आपने फाइट स्टार्ट किया है, ठीक है, और यहां पर दोस्तों हारना नहीं है, आपको लड़ते चलना है और अपने जो है मंजिल को अचीव करना है। चाहे आपने CGL, MTS, GD, steno कोई भी सोच रखा है उसको पूरा करना है। इसलिए हम लोग यहाँ पर मिलते हैं मंडे टू फ्राइडे, कितने बजे, दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर हम लोग कर रहे हैं ssc cgl के लिए सवाल, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे और सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब यहाँ पे पूछ रहे हैं आर you guys ready, अगर रेडी हैं तो हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहां पर यस यस यस, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। In which of the following state the Rowa wildlife sanctuary situated? Rowa वन्यजीव अभयारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? क्या वो त्रिपुरा में है, हरियाणा में है, पंजाब में है या असम में है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, त्रिपुरा कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? ठीक है, जितने लोग ए ऑप्शन ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा त्रिपुरा, ठीक है। त्रिपुरा की कैपिटल क्या है? त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला है। क्या है? अगरतला है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, त्रिपुरा में राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क जो है वो कौन से हैं? तो एक क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क है, कौन सा है? बहुत फेमस है, क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क है। और राजबरी नेशनल पार्क भी आपको यहीं पर मिलेगा। क्या मिलेगा? राजबरी नेशनल पार्क जो है वो भी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। कौन कौन से नेशनल पार्क? एक राजबरी नेशनल पार्क और दूसरा कौन सा है? क्लाउडेड लेपर्ड नेशनल पार्क, ये याद रखिएगा, ठीक है। भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा था? फर्स्ट नेशनल पार्क ये हमने देखा था, ये था दोस्तों हेले नेशनल पार्क। कौन सा था? हेले, ठीक है। इसका बाद में नाम बदलकर हुआ कॉर्बेट नेशनल पार्क, ठीक है, कॉर्बेट नेशनल पार्क। और अभी दोस्तों करंट में क्या है? रामगंगा नेशनल पार्क है। और ये कहां पर है? ये उत्तराखंड में देखने को मिलेगा, 1936 में स्थापित किया गया था, ये याद रखिएगा, ठीक है।
जो लास्ट हमारा लास्ट राष्ट्र उद्यान हुआ है वो कौन सा है? लास्ट जो है दोस्तों याद रखिएगा 2021 में बनाया गया है, वो कौन सा है? रायमोना नेशनल पार्क। कौन सा है? रायमोना। या तो इसको लास्ट कह लीजिए या तो न्यूएस्ट, मतलब सबसे नया यही होगा ना, ठीक है। तो याद रखिएगा रायमोना नेशनल पार्क ये कहां पर है? असम में है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़े, अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who is the author of the book Walking with the Comrades? Walking with the Comrades पुस्तक के लेखक कौन है? सीतारमन येचुरी, पुपुल जयकर, प्रकाश करट या फिर Arundhati Roy. Walking with the Comrades किसकी किताब है ये आपको बताना है। यहाँ पे कुछ लोग कह रहे हैं सर डी ऑप्शन होना चाहिए, कुछ कह रहे हैं सर ए। तो जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? डी ऑप्शन करेक्ट होगा, अरुंधति रॉय। अरुंधति रॉय की अगर हम बात करें, ये पुस्तक जो है ये 2011 में पब्लिश की गई थी, ठीक है, 2011 में, ठीक है। अरुंधति की रॉय जो है दोस्तों इनकी किताब है the God of Small Thing, बहुत ही फेमस पुस्तक है the God of Small Thing, इनकी एक फेमस पुस्तक है जिसके लिए इनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया था। इस किताब के लिए इनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया था 1997 में। कब? उन्नीस सौ संतानवे में, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इनकी एक और पुस्तक है जिसका नाम है अटमोस्ट हैप्पीनेस। कौन सी है? अटमोस्ट हैप्पीनेस, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन की तरफ। चले अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Veer Surendra Sai was freedom fighter from dash. Veer Surendra Sai किस राज्य के एक स्वतंत्र सेनानी थे? क्या ये उड़ीसा के थे, तेलंगाना के थे, नागालैंड के थे या फिर सिक्किम के थे? कहाँ के थे ये? यहाँ पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? चले ए ऑप्शन उड़ीसा, उड़ीसा जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा, वीर सुरेंद्र साई की अगर हम बात करें अठारह सौ चौरासी में दोस्तों इनका जो है असीरगढ़ जेल में इनकी मृत्यु हो गई थी। कहां पे? असीरगढ़ जेल जो है वहां पे अठारह सौ चौरासी में इनकी मृत्यु हुई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। उड़ीसा की अगर हम बात करें, इसकी कैपिटल सिटी जो है वो कौन सी है? भुवनेश्वर है। कौन सी है? भुवनेश्वर इसकी कैपिटल सिटी है, याद रखेंगे। यहाँ के जो सीएम हैं वो कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। कौन है? नवीन पटनायक जी हैं। और राज्यपाल जो है गवर्नर, गवर्नर कौन है? गणेशी लाल है। कौन है? गणेशी लाल, ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको बहुत फेमस फेमस जो है टेम्पल मिलेंगे, ठीक है। टेम्पल जैसे कि अगर हम बात करते हैं आपको यहाँ पर कोणार्क मंदिर मिलेगा, ठीक है, कोणार्क टेम्पल जिसको हम लोग सूर्य मंदिर भी कहते हैं, सन टेम्पल भी कहते हैं, और इसी को ब्लैक पगोड़ा भी कहा जाता है। तो आपको याद रखना है, ये सवाल ऑलरेडी पूछा जा चुका है कि ब्लैक पगोड़ा कहाँ पर है, तो वो दोस्तों आपको उड़ीसा में देखने को मिलेगा, कोणार्क मंदिर को ही कहा जाता है। और उसके अलावा जगन्नाथ मंदिर आपको यहीं पर मिलेगा। कौन सा? जगन्नाथ मंदिर मिलेगा। और लिंगराज मंदिर जो कि फेमस है ये भी आपको यहीं पर मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे, आगे बढ़ेंगे लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, at which of the following places did Lord Buddha attain enlightenment? निम्नलिखित में से किस स्थान पर भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? वैशाली में, बोधगया में, राजगीर में या फिर सारनाथ में? कहां पे प्राप्ति हुई थी इनको? बोधगया, बोधगया जितने लोग कह रहे हैं सर बोधगया, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर हम बात करें कौन से पे, पेड़ के नीचे हुआ था, तो पीपल, पीपल ट्री के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। उस पीपल ट्री को क्या कहा गया है? बोधि ट्री कहा गया है, ठीक है, बोधि ट्री। और दोस्तों ये बोधि ट्री आपको कहाँ मिलेगा? गया। और गया कहाँ पर है? बिहार में, ठीक है। बोध गया जो है ये कहाँ पर मिलेगा आपको? बिहार में देखने को मिलेगा, ठीक है। लॉर्ड बुद्धा जी का रियल नेम क्या था? सिद्धार्थ था, ठीक है, सिद्धार्थ। उनका जन्म कब हुआ था? पांच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था, ठीक है। कहां पर हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। कहां पर? लुम्बिनी। लुम्बिनी कहां पर है? नेपाल में है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हमसे पूछा जाए कि इन्होंने पहला उपदेश, जिसको इंग्लिश में हम लोग कहते हैं फर्स्ट सरमन, ठीक है, पहला उपदेश जो है वो कहां पर दिया था? तो सारनाथ में उन्होंने पहला उपदेश दिया था, ठीक है। और उनके आखिरी पल, पल जो थे, जिसको हम लोग कहते हैं महापरिनिर्वाण, क्या कहते हैं? महापरिनिर्वाण, ये कहां पे प्राप्त हुई थी उनको? तो याद रखिएगा कुशीनगर। और कुशीनगर आपको कहां पर मिलेगा? ये मिलेगा यूपी में, ठीक है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, अगला सवाल आपके लिए, लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, जितने भी लोग यहाँ पे दोस्तों सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, एमटीएस, जीडी या फिर अदर ssc एग्जाम की, आपको अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि testbook लेकर आया है सुपर कोचिंग, जहां पे 40 से ज्यादा कोर्सेज मिलता है बाय बेस्ट टीचर, 1500 से ज्यादा आपको लाइव क्लासेस मिलती है यहाँ पे, जहाँ पे आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो, स्टडी नोट्स मिलते हैं जिसमें आप लोग रिविजन कर सकते हैं, और मॉक टेस्ट मिलता है जिससे आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इस कोर्स को अगर आपने अभी तक अवेल नहीं किया तो आप इसको अवेल कर सकते हो, और अवेल करते वक्त आप मेरा कूपन कोड यूज कर सकते हो जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। कूपन कोड है गौरव एम, ठीक है। किस तरीके से इसको अवेल करना है मैं आपको एंड ऑफ द क्लास इसको बता दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, the Mysore palace was the residence of the dash. Mysore palace जो है वो डैश का निवास था, किसका निवास था? पलास का, वुडियार का, चंदेलास का या फिर बुंदेलास का, किसका था? यहां पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे? चले जितने लोग यहां पर कह रहे हैं सर बी बी बी, उनका यहां पर करेक्ट आंसर होगा वुडियार डायनेस्टी, यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएगा? वुड। अच्छा, मैसूर पैलेस जो है ये बन के तैयार कब हुआ था? 1912 में। कब हुआ था? 1912 में ये बन के तैयार हो गया था। मतलब बन के तैयार हो गया था मतलब सर इससे पहले बनना स्टार्ट हुआ होगा। जी हाँ, इसको 1897 में बनाना स्टार्ट हुआ था और ये तैयार हुआ था कब? 1912 में। ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। अब देखिए अगर आपसे पूछा जाएगा भाई किस राज्य में, अगर प्रेजेंट लोकेशन बात करें तो कर्नाटका, राइट, कर्नाटका में ही है ना, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। चलिए आगे बात करते हैं। और अभी आपके एग्जाम में पूछा गया था SSC एमटीएस में कि जो खजुराहो मंदिर है, कौन सा मंदिर, खजुराहो टेम्पल जो है ये किस डायनेस्टी ने बनवाया है? तो इसका आंसर होगा चंदेल डायनेस्टी ने बनवाया है। ये आपके एमटीएस में पूछा गया है, ठीक है। एक सवाल पूछा गया था कि जो पटक्कल, कौन सा पटक्कल जैन टेम्पल है, पटक्कल जैन टेम्पल ये किसके द्वारा बनवाया गया है? ठीक है, टीम को बता दिया है, ठीक है। अभी आएगा सही होगा, अभी थोड़ा सही होगा, अगर सही है तो प्लीज एक बार मुझे थम्स अप कर दीजिए या फिर यस टाइप कर दीजिए, फिर हम लोग बढ़ते हैं आगे की तरफ। अभी भी बफरिंग हो रही है क्या? नाउ ओके ओके, ठीक है, अभी सही है। चलिए तो यहाँ पे अगला आपके लिए क्वेश्चन ये रहा, Pattachitra art form is dedicated to which lord in Hindu mythology? Pattachitra कला जो है रूप हिंदू पौराणिक कथाओं में से किस भगवान को समर्पित है? क्या ये लॉर्ड जगन्नाथ है, लॉर्ड गणेश है, लॉर्ड शिव है और लॉर्ड ब्रह्मा? जल्दी से बताइए किसको है ये। तो यहाँ पे कह रहे सर जगन्नाथ होने चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? चलिए जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर जगन्नाथ जगन्नाथ, उनका यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन आप वैसे भी कर सकते थे क्योंकि जो आपका पटचित्र पेंटिंग है ये कहाँ का है, ये उड़ीसा का है, और उड़ीसा में आपको पता है जगन्नाथ भगवान बहुत फेमस है, तो लॉर्ड जगन्नाथ को ये समर्पित है। उसी तरीके से आपके एग्जाम में पूछा गया था कि महाराष्ट्र का पेंटिंग, देखिए यहाँ पे मैं स्टेट लिख देता हूँ और स्टेट की जो पेंटिंग है उनके यहाँ पे नाम लिख देते हैं, ठीक है। तो महाराष्ट्र में आपको कौन सा मिलेगा, आपको वर्ली पेंटिंग मिलेगा। कौन सा? वर्ली पेंटिंग, ठीक है। यूपी में कौन सा मिलेगा? साझी पेंटिंग। कौन सी पेंटिंग बोलते हैं? साझी पेंटिंग बोलते हैं। तमिलनाडु में कौन सा मिलेगा? तंजोर पेंटिंग। कौन सी पेंटिंग? तंजोर पेंटिंग, ठीक है। फिर उसके बाद बिहार में कौन सा मिलेगा? बिहार में मधुबनी पेंटिंग। कौन सी मिलेगी? मधुबनी पेंटिंग मिलेगी। और पटचित्र पेंटिंग जो है ये आपको उड़ीसा और कुछ पार्ट ऑफ वेस्ट बंगाल में देखने को मिलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा, In which of the following year were the first Commonwealth game held in Canada? ठीक है, निम्नलिखित में से किस वर्ष कनाडा में पहला राष्ट्रमंडल जो है राष्ट्रमंडल खेल आयोजित किया गया था? 1930, 56, 1909 और 1912। कब किया गया था जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर 1930 में किया गया। ओके, जितने लोग 1930 30 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 1930 हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करते हैं कॉमनवेल्थ गेम जो है 2022 में भी हुए थे, ठीक है, 2022 में, तो आपको ध्यान रखना ये कहां पर हुआ था? बर्मिंघम में हुआ था। क्या? बर्मिंघम, ठीक है, तो बर्मिंघम याद रखिएगा, ठीक है। इसका मैस्कट क्या था? शुभांकर क्या था? तो शुभांकर पैरी द बुल था। क्या? पैरी द बुल, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कौन सा संस्करण था? तो ये 22वां संस्करण था, ये भी याद रखिएगा। इसके अलावा आपसे ये पूछा जाएगा कि बताइए कॉमनवेल्थ गेम में जो है पहली रैंक किसकी थी, ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया की थी। किसकी थी? ऑस्ट्रेलिया की थी। हमारा प्यारा भारत जो है कौन से नंबर पे था? ये फोर्थ नंबर पे था। कितने मेडल्स के साथ था भारत फोर्थ नंबर पे? तो ये 61 मेडल के साथ था। कितने? 60, जिसमें से गोल्ड कितने थे?
22 थे, ठीक है। सिल्वर कितने थे? 16 थे। और ब्रॉन्ज कितने थे? 23 थे। ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। अगर यही पूछा जाए कि 2018 का 2018 का कहां पर हुआ था, तो 2018 का जो है गोल्ड कोस्ट में हुआ था। कहां पे हुआ था? गोल्ड कोस्ट में हुआ था, ठीक है। और भारत की रैंक इस समय कौन सी थी? थर्ड रैंक थी, ठीक है, थर्ड रैंक थी 2018 में। कितने मेडल के साथ? 66 मेडल के साथ। गोल्ड कितने थे? 26 थे, ठीक है। सिल्वर कितने थे? 20 थे। और ब्रॉन्ज कितने थे? 20 थे। काउंट कर लेंगे तो यहाँ पे छाछठ आ जाएगा 2018 में, ठीक है। आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे, 150 लोग लगभग लाइव है दोस्तों, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अगला question, in which of the following year was the Mughal empire established by Babur? ठीक है, बाबर ने निम्नलिखित में से किस वर्ष में मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी? 1699, 1526, 1578 और 1635। और जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे, मैं भी शेयर कर देता हूं यहाँ पे फटाक से, जस्ट अ मिनट। ठीक है, यहाँ पे शेयर मैंने कर दिया है, तो फटाफट से सभी लोग शेयर कर देंगे, ठीक है। चलिए, यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर 1526 1526, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाबर जो था दोस्तों, अगर हम बात करें बाबर ये कहाँ से आया था? ये फरगना से आया था। कहाँ से आया था? फरगना से। भारत में ये कहाँ से एंटर करते हुए आया था? तो ये पंजाब से एंटर करते हुए आया था। बाबर को किसने बुलाया था? दौलत खान ने बुलाया था। किसने बुलाया था दोस्तों? दौलत खान। दौलत खान कौन था? इब्राहिम लोदी का भाई था, ठीक है, ये याद रखेगा। बाबर की अगर हम बात करें, इसके पिता की तरफ से ये किसको बिलोंग करता था? तैमूर को बिलोंग करता था, ठीक है। अगर मदर साइड से देखा जाए तो ये किसको बिलोंग करता था? चंगेज खान को बिलोंग करता था। ये पहला पर्सन था जिसने दोस्तों तोपों का इस्तेमाल, कैनन का इस्तेमाल, आर्टिलरीज आर्टिलरीज का इस्तेमाल, कैटरिजेस का इस्तेमाल इसने किया था। बाबर जो है 1526 में लड़ाई लड़ा, 1527 में लड़ा, ठीक है, 1528 में और 1529 में, और 1530 में वो खत्म हो गया था। ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। अच्छा, 1526 में कौन सी लड़ाई लड़ी? पानीपत, प्रथम पानीपत का युद्ध लड़ा, ठीक है। बाबर सारे युद्ध में जीता था। सेकंड खनवा का युद्ध हुआ, ये कौन सा? खनवा का युद्ध, ठीक है। 28 में कौन सा हुआ? चंदेरी का युद्ध। कौन सा हुआ? चंदेरी का युद्ध। और 29 में घाघरा का युद्ध हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, which of the following characteristics of conservative force, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन जो है संरक्षी बल की विशेषता है? क्या वो energy is dissipated as heat energy, या फिर work done by it round trip is not zero, work done by it's completely recoverable, या work done by it depends upon the path? क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी से बताइए। uh, दिलंते कह रहे हैं सर होना चाहिए वर्क, ठीक है। जोहा डी के साथ जा रहे हैं, डाउटफुली। अविनाश कह रहे हैं सर सी होना चाहिए, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा C option, work done by it's completely recoverable, ये आपको ध्यान रखना है, इसको हम लोग कहते हैं कंजर्वेटिव फोर्स कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Mizoram has started love brigade scheme, ठीक है, यहाँ पे लव ब्रिगेड स्कीम जो है शुरुआत की गई थी uh, कहाँ पे? मिजोरम में।
उस आपको बताना है to fight against which of the following disease in December 2020। Mizoram ने दिसंबर 2020 में निम्नलिखित में से किस बीमारी से लड़ने के लिए लव ब्रिगेड योजना शुरू किया है? क्या वो सिफिलिस, एचआईवी एड्स या फिर क्लेमिडिया या फिर गोनोरिया? जल्दी से बताइए। एड्स, एड्स कह रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा एचआईवी एड्स हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। एड्स का फुल फॉर्म क्या है? तो एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी। क्या है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी है, ये आपको इसको याद रखना है फुल फॉर्म। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि जब एड्स हो जाता है तो ये किसको प्रभावित करता है, तो इम्यून सिस्टम को प्रभावित करता है। किसको? यहाँ पे इम्यून सिस्टम को, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है, ठीक है, इम्यून सिस्टम को प्रभावित करता है। इम्यून सिस्टम में भी किसको? बीटा सेल को। किसको? बीटा सेल को प्रभावित करता है क्या, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अगर आपसे पूछा जाए कि अगर एड्स जो है चेक करना है तो कौन सा टेस्ट करेंगे, तो एलिसा टेस्ट करेंगे। कौन सा? एलिसा टेस्ट किया जाता है। और हर साल जो है एड्स डे मनाया जाता है, कब? फर्स्ट ऑफ दिसंबर को मनाया जाता है एड्स डे, ये आपको ध्यान रखना है, ये एक वायरल डिसीज है, ठीक है। आगे बात करें, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, in which of the following year was the Bombay reorganisation act passed. ठीक है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में बॉम्बे पुनर्गठन अधिनियम जो है पारित किया गया था? 1980, 75, 56 और 60 में। कब किया गया था? फटाफट से बताइए दोस्तों, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? ठीक है, यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए 1960, 60, 60, करेक्ट आंसर होगा 1960 करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, बॉम्बे की अगर हम बात करें, इसको हम लोग मुंबई भी कहते हैं, क्या कहते हैं? मुंबई। ठीक है, और इसको क्या कहा जाता है? फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ इंडिया। क्या कहते हैं? फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ इंडिया कहते हैं। ठीक है, या फिर इसको कहा जाता है लैंड ऑफ सेवन आइलैंड। क्या कहते हैं? लैंड ऑफ सेवन आइलैंड कहते हैं। ठीक है, और याद रखिएगा इसी को हम लोग बॉलीवुड सिटी भी कहते हैं। एक सवाल आपसे और पूछा जा सकता है, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि काला घोड़ा फेस्टिवल कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है, तो मुंबई में किया जाता है। कौन सा फेस्टिवल? काला घोड़ा फेस्टिवल। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए रहा, with which of the following sports Ruia Ruia gold cup associated. Ruia gold cup निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? ब्रिज, वाटर पोलो, बैडमिंटन और स्विमिंग। किससे रिलेटेड है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जितने लोग ए ऑप्शन ए ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए ऑप्शन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, देखिए यहाँ पे होलकर ट्रॉफी, ठीक है, होलकर ट्रॉफी वो भी ब्रिज से संबंधित है। ठीक है, सिंघानिया ट्रॉफी, कौन सा? सिंघानिया ट्रॉफी, ये भी आपको नाम ध्यान रखना है, सिंघानिया। और बसलत ट्रॉफी, कौन सा? बैसलत, बसलत ट्रॉफी जो है वो भी इसी से संबंधित है। ठीक है, बैसलत, बेसलत ट्रॉफी, ठीक है, ये सब किससे हैं? ब्रिज से हैं। अभी एमटीएस का जिन्होंने भी एग्जाम दिया है उनके एग्जाम में पूछा गया था, SSC एमटीएस में, मैं आपको बताना चाहूंगा वॉकर कप पूछा गया था। क्या पूछा गया था? Walker cup. तो आप लोग तो बड़े आसानी से बता देंगे वॉकर कप किससे है, गोल्फ से संबंधित है। अगर राइडर कप भी पूछ लेता तो वो भी हम बता देते किससे है, गोल्फ से संबंधित है। ठीक है, अगले क्वेश्चन में बढ़े। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which of the following book was written by Panini? निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जो है पाणिनि द्वारा लिखी गई है? क्या वो कथा सरित सागर, रघुवंशम, मनुस्मृति या फिर अष्टाध्यायी? कौन सी किताब लिखी गई है इनके द्वारा? यहां पे कह रहे सर डी होना चाहिए, ओके, बाकी लोग ठीक है, जितने लोग यहाँ पे डी ऑप्शन डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। कथा सरित सागर ये किसने लिखी है? सोमदेव ने लिखी है। किसने लिखी है? सोमदेव ने लिखी है, ये आपको ध्यान रखना है। रघुवंशम किसने लिखी है? तो ये कालिदास ने लिखी है। किसने? कालिदास जी ने लिखी है। अगर आपसे पूछ लेता रामचरितमानस, कौन सा रामचरितमानस जो है ये किसने लिखा है, तो आपका आंसर हो जाता तुलसीदास। कौन हो जाते? तुलसीदास। सुरसागर, सुरसागर जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो याद रखिएगा ये किसके द्वारा लिखी गई दोस्तों? सुरसागर। क्या ये सूरदास जी के द्वारा लिखी गई क्या? ठीक है, तो ये आपको नाम ध्यान रखना है। आगे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Who among the following appointed as the, इसको लीव करते हैं पुराना क्वेश्चन, ठीक है। हाँ, dash is the water transporting tissue in plant. Dash पौधों में जल संवहनी ऊतक है। क्या फ्लोएम है, स्टील है, कॉर्टेक्स है या फिर जाइलम है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे थे जाइलम, जाइलम बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। जाइलम जो है ये क्या करता है? वाटर ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है और ये यूनिडायरेक्शनल होता है। कैसा होता है? यूनिडायरेक्शनल होता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगर पूछ लिया जाए फूड पहुंचाने का काम कौन करता है, तो वो करता है फ्लोएम। कौन करता है? फ्लोएम करता है और ये होता है बाई डायरेक्शनल। क्या होता है? बाई डायरेक्शनल होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, टिश्यू के अध्ययन को क्या कहा जाता है? टिश्यू के अध्ययन को क्या हम लोग हिस्टोलॉजी कहते हैं क्या? जल्दी जल्दी से बताएंगे यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप बताएंगे जल्दी जल्दी से। यहाँ पे हिस्टो हिस्टो कह रहे हैं, तो चलिए अगले क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। फिर अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following article of the constitutions of India state that there will be a president of India? ठीक है, भारत के संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कहता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा? आर्टिकल 75, 56, 45 और 63। कौन सा कहता है जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर 63 होना चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? चलिए जितने लोग 63 63 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 63। अब सवाल उठता है सर 75 किसकी बात करता है? तो दोस्तों आर्टिकल 75 जो है प्राइम मिनिस्टर की बात करता है। 56 किसकी बात करता है? तो ये करता है टेन्योर करता है क्या? टेन्योर ऑफ प्रेसिडेंट, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, टेन्योर ऑफ प्रेसिडेंट की बात करता है, ठीक है। अगर 45 की बात करते हैं, 45 किसकी बात करता है? एजुकेशन की। किसकी बात करता है? एजुकेशन की बात करता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। अभी वाइस प्रेसिडेंट कौन है? जगदीप धनखड़ है। कौन है? जगदीप धनखड़ है, ये याद रखिएगा। कौन से नंबर के वाइस प्रेसिडेंट है? तो फोर्टीन्थ नंबर के वाइस प्रेसिडेंट हैं। पहले ये गवर्नर थे कहाँ के? पश्चिम बंगाल के, ठीक है। लेकिन जब ये उपराष्ट्रपति बन गए तो फिर पश्चिम बंगाल के गवर्नर कौन बन गए? तो सीवी आनंद बोस जी। कौन बन गए? सीवी आनंद बोस। अभी प्रेजेंट में सीवी आनंद बोस जी जो है वो राज्यपाल है पश्चिम बंगाल के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 200 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अगला question, who among the following Sikh gurus founded the यहाँ पे तारन तरन साहिब। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने जो है तरन तारन साहिब की स्थापना की थी? गुरु नानक देव ने, गुरु अर्जन देव ने, गुरु रामदास और गुरु गोविंद सिंह। जल्दी से बताइए किसने की थी, ठीक है। यहां पर आंसर होना चाहिए D option, D option correct answer होगा गुरु अर्जन देव। और गुरु अर्जन देव दोस्तों कौन से नंबर के थे? क्या ये फिफ्थ गुरु थे क्या? देखिए ट्रिक हमने याद की थी, 10 गुरु हैं सिख में, कितने गुरु हैं? 10 गुरु हैं। इसके लिए ट्रिक क्या थी? ना अंग अमर, क्या ना अंग अमर राम, ठीक है, और 3 बार हर हर, तो हर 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 तेग गोविंद, ठीक है। तो ये हमारे दोस्तों 10 गुरु जो है सिख गुरु, उनके नाम है, ठीक है। एक यहां से स्टार्ट होगा और आखिरी में 10 यहां तक आएगा, ठीक है। तो पहले कौन थे? नानक जी। कौन थे? नानक जी थे। दूसरे अंगद जी, ठीक है, अमरदास, फिर राम से रामदास और से अर्जन देव। देखिए पांचवें नंबर पे कौन आ रहे हैं? अर्जन देव, ठीक है। फिर उसके बाद हर गोविंद, हर से हर गोविंद, फिर हर राय, फिर हर से हर कृष्णा, तेग से तेग बहादुर और लास्ट में गोविंद सिंह। कौन? गोविंद सिंह। ये आपको ध्यान रखना है, लास्ट जो थे वो गोविंद सिंह थे, ठीक है। आगे बात करें, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, with what do you divide the thrust in a liquid to obtain the value of pressure, ठीक है। दाब का मान प्राप्त करने के लिए आप द्रव में जो है थ्रस्ट को किससे विभाजित करते हैं? मास, डेंसिटी, वॉल्यूम या फिर एरिया। किससे करोगे दोस्तों आप लोग डिवाइड? एरिया, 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 तो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा एरिया, क्योंकि देखिए यहाँ पे किसकी बात कर रहा है? प्रेशर, और ठीक है, प्रेशर क्या होता है? प्रेशर इज इक्वल टू होता है फोर्स अपॉन एरिया होता है, ठीक है। फोर्स यहाँ पे क्या हो जाएगा? थ्रस्ट की बात कर रहे हैं तो थ्रस्ट, और आपको एरिया से डिवाइड करना पड़ेगा। प्रेशर जो होता है, फोर्स की यूनिट क्या है? न्यूटन है, और एरिया की यूनिट क्या है? मीटर स्क्वायर। तो ये क्या हो गया? न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और इसी को हम लोग कहते हैं पास्कल। क्या कहते हैं? पास्कल कहते हैं। तो याद रखिएगा प्रेशर की यूनिट क्या हो गई? पास्कल हो गई, ठीक है। अगला क्वेश्चन, Virupaksha temple is situated in which of the following district of Karnataka? Virupaksha मंदिर जो है कर्नाटका के निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? बिदर में है, बागलकोट में है, या फिर चिकल बलबपुर में है, या फिर बलारी में है? कहां पर है, किस आप लोगों से जिला पूछा है। यहां पे कह रहे सर डी होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं, विरूपाक्षा मंदिर आपको कहां पर देखने को मिलेगा? जी हाँ, जितने लोग यहां पर कह रहे हैं sir option number four four Ballari Ballari, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? बलारी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलें आगे, ठीक है, यहाँ पे बलारी, इसको दोस्तों यूनेस्को का दर्जा भी दिया गया है, ठीक है। विरूपाक्षा जो टेम्पल है इसको यूनेस्को का दर्जा दिया गया है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी हाल ही में 2021 में किस टेम्पल को जो है यूनेस्को का दर्जा दिया गया है, फटाफट से नाम बताएंगे, ठीक है। यूनेस्को का दर्जा दिया गया किस मंदिर को, उससे सवाल आपके SSC एमटीएस में भी आया था, जल्दी से बताइए। Very good, Ramappa temple, very good. किस मंदिर को दिया गया है? रमप्पा मंदिर को दिया गया है। और रमप्पा जो मंदिर है ये किस भगवान का मंदिर है, यही सवाल आपके एमटीएस में भी पूछा गया था। तो ये लॉर्ड शिवा का है। किसका है? लॉर्ड शिवा का है मंदिर, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, which of the following is not use to make toothpaste? निम्नलिखित में से किसका उपयोग टूथपेस्ट बनाने के लिए नहीं किया जाता है? गैलेना, सिलिका, लाइमस्टोन और एल्यूमिनियम ऑक्साइड, किसका इस्तेमाल नहीं किया जाता है? यहां पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए और कुछ लोग कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए। तो जितने लोग यहां पर कह रहे हैं सर ए ए ए, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा गैलेना का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। गैलेना किसका अयस्क है? ये दोस्तों और है, गैलेना और है, किसका है ये जल्दी से बताइए। लेड का है क्या? जल्दी से बताएंगे लेड। अच्छा, आपसे ये भी पूछा जाएगा कि जो टूथपेस्ट होता है उसमें दांतों को चमकाने के लिए कौन से केमिकल ऐड किया जाता है, तो टाइटेनियम को ऐड किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फ्लोरीन भी होता है लेकिन फ्लोरीन कम मात्रा में होता है, अगर ज्यादा मात्रा में होगा तो दांत जो है डिके होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगला सवाल। आ, हाँ जी, यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। A channel of canal where water is forced to flow against the slope of land by upliftment is called dash. नहर का एक प्रवाह जहां उत्थान द्वारा भूमि की ढलान के विरुद्ध पानी को बहने के लिए मजबूर किया जाता है उसे डैश कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्राउंड वाटर टेबल कहते हैं, या फिर वारबंदी कहते हैं, लिफ्ट चैनल कहते हैं, या फिर फ्लो चैनल कहते हैं। क्या कहा जाता है? कुछ लोग कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर लिफ्ट होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहेंगे? ठीक है, जितने लोग यहां पर कह रहे हैं sir option number C C C lift channel lift channel, उनका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा? लिफ्ट चैनल करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करते हैं। Where is the Jai Hind bridge located in India? ठीक है, भारत में जय हिंद पुल जो है वो कहां स्थित है? हैदराबाद, चेन्नई, कोलकाता और मुंबई। जय हिंद ब्रिज कहां पर मिलेगा आपको?
आ, कोलकाता कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग कह रहे हैं सर कोलकाता कोलकाता, उनका क्या करेक्ट आंसर है? तो यहाँ पे दोस्तों कोलकाता जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलें आगे की तरफ, बहुत बढ़िया, यहाँ क्या हो जाएगा? कोलकाता। अच्छा, जय हिंद ब्रिज की अगर हम बात करें, इसकी जो है 650 मीटर का है, ठीक है, ये आप रख, याद रखेंगे। और जय हिंद ब्रिज जो है नेशनल हाईवे 12 पे है। किस पे है? नेशनल हाईवे 12 पे, ठीक है। कोलकाता जो है इसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? सिटी ऑफ जॉय के नाम से जानते हैं। किस नाम से? सिटी ऑफ जॉय के नाम से जाना जाता है। और ये कैपिटल सिटी है किसकी? पश्चिम बंगाल की, ठीक है, ये याद रखिएगा, आपसे पूछा जाता है। चलिए, अच्छा, अगर आपसे ये पूछ ले पश्चिम बंगाल में नेशनल पार्क कौन कौन से, ये कई बार पूछा जाता है, तो याद रखेंगे सुंदरबन नेशनल पार्क है, कौन सा? सुंदरबन है, ठीक है। बक्सा नेशनल पार्क है, कौन सा? बक्सा नेशनल पार्क है। फिर है यहाँ पे गोरुमुरा, कौन सा? गोरुमुरा नेशनल पार्क है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो सुंदरबन, गोरुमुरा, और एक और छूट रहा है, वो कौन सा छूट रहा है वो आप बताएंगे कमेंट करके, जल्दी से बताइए। जल्दपारा, वेरी गुड, जल्दपारा, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान? जल्दपारा, ये भी आपको पश्चिम बंगाल में देखने को मिलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, an elastic wave generated by an impulse such as an earthquake और explosion is called dash. भूकंप या फिर विस्फोट जैसे आवेग से उत्पन्न जो है प्रयास्थ तरंग को डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Tectonic shift, epicentre, seismic wave या साउंड वेव। क्या कहते हैं इसको हम लोग? सीस्मिक वेव, सीस्मिक वेव कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ पे सीस्मिक वेव होगा, मैंने आपको बताया था। जैसे ये टेक्टोनिक प्लेट है, ठीक है, दूसरा टेक्टोनिक प्लेट जब इस पे चढ़ जाता है तो यहाँ पे एक सेंट जो है क्रिएट होता है पॉइंट, जिससे वेव जो है जनरेट स्टार्ट हो जाती है होना, फिर वो कहाँ पर आती है? सरफेस पे। ये फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर घर है, ठीक है, तो यहाँ पे महसूस होगा ये वेव, ये क्या होंगी? सीस्मिक वेव है, ठीक है। ये एपिसेंटर है, जहां से ये वेव निकल रही है इसको हम लोग एपिसेंटर कहेंगे, और ये जो वेव निकल रही है इसको हम लोग क्या कहेंगे? सीस्मिक वेव कहेंगे। ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। अर्थक्वेक की अगर आपको इंटेंसिटी मेजर करनी है तो आप लोग किससे करोगे? रिक्टर स्केल से मेजर करो। किससे? रिक्टर स्केल से इसको मेजर किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अभी हाल ही में जब टर्की में, ये टर्की में आया था दोस्तों, टर्की में आया था क्या? फटाफट से बताइए कहाँ पर आया था, कहाँ पे आया था अभी हाल ही में? टर्की में आया था, इसराइल में आया था, ये कहाँ पे आया था? फटाफट बताइए। और वहां पे फंसे लोगों को बचाने के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया था, उस ऑपरेशन का नाम क्या था? फटाफट से बताइए। वेरी गुड, ऑपरेशन दोस्त। क्या? ऑपरेशन दोस्त, ये आपको ध्यान रखना है, ऑपरेशन दोस्त चलाया गया था, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगले।
ठीक है, फिर से बफरिंग हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर जितने लोग मोनो एटॉमिक कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। I guess अभी तो नहीं होना चाहिए, अभी भी हो रहा है क्या? अभी ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए रहा, Who among the following was the founder of homeopathy? ठीक है, आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन होम्योपैथी के संस्थापक थे? क्या वो एफ जी हॉपकिंस थे, सेलमैन वॉक्समैन थे, सैमुअल हैनमैन थे या फिर रॉबर्ट कोच थे? कौन थे फटाफट? C option, C option correct answer यहाँ क्या होगा? सैमुअल हैनमैन करेक्ट आंसर होंगे। और दोस्तों आपको ये भी याद रखना है 10 अप्रैल को, 10 अप्रैल को मनाया जाता है क्या होम्योपैथी डे? फटाफट से बताएंगे, 10 अप्रैल को मनाते हैं क्या होम्योपैथी डे? किसको याद रखते हैं? डॉक्टर सैमुअल हैनेमैन को याद रखते हुए मनाया जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला सवाल, लेकिन 220 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 250 के ऊपर लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अमृत, देखिए AMRUT scheme was launched under the sanitation programme in 2015, what is the full form of AMRUT? ठीक है, अमृत योजना 2015 में स्वच्छता कार्यक्रम के तहत शुरू की गई थी। अमृत जो है उसका पूर्ण रूप क्या है? Aqua mission for rejuvenation and urban transmission, Atal Atal mission for rejuvenation and urban transformation, या फिर Amar mission for renewable and ultra transmission, aqua mission for renewable and ultra transformation. क्या है full form? B option, B option correct answer होगा, Atal mission for rejuvenation and urban transformation, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा अमृत, ठीक है। अगला question, which of the following state launch the SAANS social awareness action neutralise pneumonia successfully campaign in February 2021? दोस्तों निम्नलिखित में से किस राज्य ने फरवरी 2021 में सांस, ठीक है, सांस social awareness and action to neutralise ammonia successful अभियान शुरू किया था? उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और सिक्किम। किसने किया था? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश करेक्ट आंसर होगा। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल है, ठीक है, ये याद रखेंगे। यहाँ के गवर्नर कौन है? मंगू भाई छगन भाई। कौन है? मंगू भाई छगन भाई जो हैं यहाँ के राज्यपाल हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और मध्य प्रदेश में ही आपको और योजना कौन सी मिलेगी? लाडली लक्ष्मी योजना। कौन सी मिलेगी? लाडली लक्ष्मी योजना मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा लाडली बहना योजना भी यहीं की है, ठीक है। लाडली बहना योजना भी आपको जो है मध्य प्रदेश ने ही लॉन्च किया था, लाडली बहना योजना, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, Who among the following is the first female from India to win a Grammy Award? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन जो है ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली भारत की पहली महिला थी? मोनाली ठाकुर, नीति मोहन, तन्वी शाह और पलक मुंचल। किसने जीता है? यहाँ पे कह रहे सर तन्वी शाह होनी चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा?
ठीक है, जितने लोग यहाँ पे तन्वी शाह तन्वी शाह कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चले आगे, बहुत बढ़िया, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? तन्वी शाह करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who among the following wrote the novel Rangbhoomi the arena life? निम्नलिखित में से किसने रंगभूमि द एरेना ऑफ लाइफ उपन्यास लिखी है? अभिनंद्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी, मुंशी प्रेमचंद और रविंद्रनाथ टैगोर। किसने लिखी है? यहाँ पे कह रहे सर मुंशी प्रेमचंद जी होने चाहिए। ओके चलिए, जितने लोग यहाँ पर मुंशी प्रेमचंद मुंशी प्रेमचंद कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, यहाँ क्या होगा? मुंशी प्रेमचंद। मुंशी प्रेमचंद की अगर हम बात करें, इनका रियल नेम क्या था? धनपत राय श्रीवास्तव। क्या था? धनपत राय श्रीवास्तव जो है इनका रियल नेम था। इनकी फेमस पुस्तक जो है, एक तो रंगभूमि हो गई, एक कर्मभूमि, कौन सी? कर्मभूमि इस इनकी पुस्तक है। इसके अलावा गोदान, कौन सी? गोदान, गबन, ये सब इन्हीं की पुस्तक है ना दोस्तों, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर हम अभिनंद्रनाथ की बात करें तो राज कहानी, राज कहानी इनकी बहुत फेमस पुस्तक है। कौन सी? राज कहानी, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगर हम बात करें महात्मा गांधी जी की पुस्तक तो दोस्तों हिंद स्वराज, कौन सी? हिंद स्वराज। उसके अलावा माय एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ, कौन सी? माय एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ, ये इनकी फेमस पुस्तक है। और अगर हमसे पूछा जाए रविन्द्रनाथ टैगोर जी की, जिनकी फेमस पुस्तक गीतांजलि, और गीतांजलि के लिए इनको क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार मिला था 1913 में। ठीक है, आगे बात करें, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा, oolong, oolong is a variant of dash. Oolong जो है वो डैश का एक प्रकार है, किसका? कॉफी का है, जूट का है, ट्री का है या रबर का है? किसका है उलोंग? जल्दी जल्दी से यहाँ पे टी कह रहे हैं, कुछ लोग कॉफी कह रहे हैं। करेक्ट आंसर यहाँ क्या होगा? Tea is the correct answer. ठीक है, हमारे भारत में टी सबसे ज्यादा कहाँ पर होती है? असम में होती है। कहाँ पे? असम में होती है, ये याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाए काली मिर्च, ब्लैक पेपर जो है भारत में सबसे ज्यादा कहाँ पर होती है? तो वो केरला में होती है। कहाँ पे? केरला में। कॉटन, कॉटन और ग्राउंड नट की अगर हम बात करते हैं, मूंगफली, ग्राउंड नट, ये सबसे ज्यादा कहाँ पर होते हैं? गुजरात में होते हैं। ठीक है, गुजरात में। सोयाबीन, सोयाबीन ये कहाँ पर होता है भारत में सबसे ज्यादा किस राज्य में? मध्य प्रदेश में। वीट, वीट सबसे ज्यादा कहाँ पर होता है? पंजाब में। कहाँ पे? पंजाब में। राइस कहाँ पर होता है? राइस कहाँ पे होता है? तो पश्चिम बंगाल में। ठीक है, तो ये आपको ध्यान। कॉफी कहाँ पर होता है? कॉफी, कॉफी कर्नाटका में। कहाँ पे होता है? कर्नाटका में होता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who among the following assassinated Sir William Hutt Curzon Wylie in London? निम्नलिखित में से किसने लंदन में सर विलियम हट कर्जन जो है वाइली की हत्या की थी? सुखदेव थापर, सूर्यसेन, मदन लाल ढिंगरा और खुदीराम बोस। किसने किया था? यहाँ पे कह रहे सर होने चाहिए मदन लाल ढिंगरा, ठीक है। बाकी लोग क्या कहते हैं?
सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए मदन लाल ढींगरा, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है, ठीक है, यहाँ पे। और कब किया था दोस्तों इन्होंने? 1909 में किया था, ये याद रखिएगा। और 1909 इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि इसी वर्ष में मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था। क्या आया था? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, in the context of agriculture cost in India what is MSP. ठीक है, भारत में कृषि लागत के संदर्भ में एमएसपी क्या है? मैक्सिमम सेलिंग प्राइस या फिर mid term supply plan, model stability product या मिनिमम सपोर्ट प्राइस, क्या है इसका फुल फॉर्म? तो यहाँ पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जितने लोग यहाँ पे डी ऑप्शन डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस कितने फसल को कवर किया जाता है इसमें? तो 22 क्रॉप्स को कवर किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगले सवाल बढ़ते हैं, अगला question, in which of the following temple will you find the gopurams. ठीक है, निम्नलिखित में से किस मंदिर में आप जो है गोपुरम पाएंगे? शिव टेम्पल में, ठीक है, चिदम्बरम, या फिर पभातरी टेम्पल में, या फिर दिलवारा टेम्पल में, या फिर गोल्डन टेम्पल में, किसमें मिलेगा गोपुरम? यहाँ पे कह रहे सर शिव शिव मंदिर में मिलना चाहिए गोपुरम। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जितने लोग शिव मंदिर शिव मंदिर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? शिव मंदिर में आपको मिलेगा। अगर देखिए हम बात करते हैं टेम्पल की, तो टेम्पल आपसे ये पूछा जाता है कि कितने जो है आपको स्टाइल में मिलेंगे, तो तीन स्टाइल मिलते हैं, तीन आर्किटेक्चरल स्टाइल में कौन कौन सा है? तो पहला जो है वो द्रविडियन है, द्रविडियन, ये आपको दक्षिण भारत में मंदिर देखने को मिलेंगे। दूसरा जो है नगारा है, नगरा स्टाइल, वो आपको उत्तर भारत में मिलेगा। और तीसरा जो है ये आपको वसारा इसको कहा जाता है और ये आपको सेंट्रल पार्ट ऑफ इंडिया में देखने को मिलता है। कुछ फेमस मंदिर हैं जो आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि कामाख्या देवी मंदिर कहाँ पर है, ये पूछा जाता है कामाख्या देवी मंदिर, तो याद रखिएगा ये असम में है। कहाँ पे है? असम में है, ये याद रखिएगा। ठीक है, फिर आपसे पूछा जाएगा सोमनाथ मंदिर कहाँ पे है, तो सोमनाथ मंदिर आपको पता है गुजरात में है। कहाँ पे है? गुजरात में है। सभी लोग दोस्तों होमवर्क लिख लीजिए, मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर है, मीनाक्षी टेम्पल जो है ये कहाँ पर है, ये आप लोग को बताना है। सबरीमाला मंदिर जो है वो कहाँ पर है, वो है केरला में। ठीक है, तो आप लोग को बताना है कमेंट करके कि मीनाक्षी मंदिर जो है ये कहाँ पर है। ये होमवर्क है, क्लास के बाद बताएंगे सभी लोग। ठीक है, चलिए आगे बात करें, चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, which of the following is the expanded form of the abbreviation R E P dot used in the context of constitution of India. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है संक्षिप्त नाम आर ई पी का विस्तारित रूप है जिसका भारत के संविधान के लेख में प्रयोग किया जाता है? रिपील्ड, रिपोर्ट, रिप्रेजेंटेटिव या फिर रिपब्लिक, किसके लिए किया जाता है आर ई पी? यहां पे कह रहे सर रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे?
चलिए, जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर रिप्रेजेंटेटिव, तो मैं आपको बताना चाहूंगा इसका मतलब होता है रिपील्ड। क्या होता है? रिपील्ड होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, रिपील्ड, रिपील्ड मतलब जिसको निरस्त मतलब डिलीट कर दिया जाए, ठीक है। जैसे पार्ट सेवन, भाग सात जो है, भाग सात ये एग्जाम्पल ले रहे हैं हम लोग, ठीक है। भाग सात जो है इसको क्या किया गया है? रिपील कर दिया गया है, राइट, ये आपको ध्यान रखना है। और स्केड्यूल के लिए क्या यूज होता है? स्केड्यूल के लिए, स्केड्यूल के लिए यूज होता है एस सी एच, ठीक है। आर्टिकल के लिए क्या यूज होता है? Short form A R T. Section, section के लिए क्या यूज होता है? तो एस ई सी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। आगे बात करते हैं अगला सवाल, Which of the following act introduced the federal feature and provincial autonomy in the legislature and also made provisions the distribution of legislative power between center and the provinces? निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने विधायिका में संघीय विशेषताओं और प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की और केंद्र और प्रांतों के बीच विधायी शक्तियों के वितरण जो है प्रावधान किए? क्या वो the Government of India Act 1858, the Government of India Act 1919, the Government of India Act 1935 या इंडियन काउंसिल एक्ट 1909? क्या होगा? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए 1935, 1935, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। अगर देखिए इसी को हम लोग कहते हैं डायरेरिकी, क्या कहते हैं? डायरेरिकी। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि डायरेरिकी जो है ये किसके तहत अडॉप्ट की गई थी, तो ये अडॉप्ट की गई थी, याद रखिएगा किसके तहत की गई थी दोस्तों, 1919 के तहत, 1919 मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, ठीक है, ये तो आपको याद ही होगा मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, ठीक है, इसके तहत की गई थी। और अबॉलिश किसके तहत की गई थी? ये की गई थी 1935 के तहत, और आपसे यही पूछा गया, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which of the following Himalayan peak is not located in Nepal? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी जो है हिमालय की चोटी जो है नेपाल में स्थित नहीं है? कामेत, मकालू, माउंट एवरेस्ट और अन्नपूर्णा, कौन सा नहीं है? 200 दोस्तों यहाँ पे 70 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 300 के ऊपर लेके चलते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं सर कामेत होना चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं सर कामेत कामेत, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कहाँ पे है कामेत? ये आपको उत्तराखंड में मिलेगा। कहाँ पे मिलेगा ये? उत्तराखंड में मिलेगा, ठीक है। और उत्तराखंड भारत में है, तो इसका मतलब कामेत जो है भारत में आपको देखने को मिलता है। अगर हम बात करते हैं हिमालयन की, हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? वो है माउंट एवरेस्ट। कौन सी है? माउंट एवरेस्ट है। माउंट एवरेस्ट का पुराना नाम क्या था? तो आप लोगों ने बताया था पीक 15। क्या नाम था? पीक 15, ठीक है। इसका जो है अभी नेपाल में क्या नाम से जाना जाता है? ये सागर माथा। सागर माथा का मतलब होता है पीक ऑफ पैराडाइज, ठीक है, याद रखिए। और माउंट एवरेस्ट की हाइट कितनी है? 8,848 दशमलव आठ छह मीटर, 8848.86 मीटर इसकी हाइट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, where is the corporate office of RBL bank located? RBL bank का जो है कॉर्पोरेट कार्य, कार्यालय कहाँ स्थित है? श्रीनगर, पटना, मुंबई और बेंगलुरु में। कहां पर है आरबीएल का? सी ऑप्शन कह रहे हैं कुछ लोग, ऑप्शन डी भी कह रहे हैं, लेकिन डाउटफुली कह रहे हैं। तो सी सी जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले बहुत बढ़िया, मुंबई में, ठीक है। अच्छा, आरबीएल बैंक जो है दोस्तों इसको कब स्थापित किया गया था? तो 1943 में किया गया था, 1943 में इसको स्थापित किया गया था। हमारा जो आरबीआई है, आरबीआई इसको कब एस्टेब्लिश किया गया था? इसको 1935 में किया गया था, लेकिन कहाँ पे किया गया था? कोलकाता में, ठीक है। इसके बाद 1937 में जो है कोलकाता से शिफ्ट करके कहाँ पे किया गया? मुंबई में। और 1949 में जो है इसको नेशनलाइज कर दिया गया था, उन्नीस सौ उनचास समय में नेशनलाइज किया गया था ना दोस्तों। ठीक है, हेडक्वार्टर मुंबई है, बहुत ही बढ़िया। आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ पे पूछा जा रहा है, who among the following became the first Indian javelin thrower to win an Asian game gold medal in 2018? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन 2018 में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय भाला फेंक खिलाड़ी बने? देवेंद्र सिंह, नीरज चोपड़ा या फिर विपिन विपिन कसाना और शिवपाल सिंह। किसने जीता है? यहाँ पे नीरज चोपड़ा कुछ लोग कह रहे हैं, तो दोस्तों ध्यान से आंसर करेंगे। नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा, जितने लोग नीरज चोपड़ा कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और नीरज चोपड़ा ने दोस्तों आपको याद होगा 2020 टोक्यो टोक्यो ओलंपिक में भी स्वर्ण पदक जीता था इन्होंने, ठीक है। इन्हीं को गोल्डन बॉय के नाम से भी जाना जाते हैं, ठीक है। किस नाम से जाने जाते हैं? गोल्डन बॉय के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Who was the first Director General of Archaeological Survey of India? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के पहले महानिदेशक कौन थे? जॉन मार्शल, अलेक्जेंडर कनिंघम या फिर मॉर्टिमर व्हीलर और लॉर्ड कर्जन, कौन थे? यहाँ पे कह रहे सर अलेक्जेंडर कनिंघम होने चाहिए, ओके। चलिए जितने लोग अलेक्जेंडर कनिंघम अलेक्जेंडर कनिंघम कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कौन आएंगे? अलेक्जेंडर कनिंघम हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन, फ्लोट फेस्टिवल, ध्यान से सुनिएगा, float festival is one of the main festival celebrated in dash, ठीक है। फ्लोट फेस्टिवल डैश में मनाए जाने वाले प्रमुख त्योहारों में से एक है। कहां पे? कन्नूर में, कन्याकुमारी में, मदुरई में या फिर पुडुचेरी में। कहां पे मनाया जाता है जल्दी से बताइए। फ्लोट फेस्टिवल मदुरई कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहेंगे?
चलिए, जितने लोग मदुरई मदुरई कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्या करना है यहाँ पे, ध्यान रखना है। आगे चले, ठीक है, यहाँ करेक्ट आंसर होगा मदुरई। अब देखिए बहुत सारे ऐसे फेमस फेस्टिवल है जो आपसे पूछे जाते हैं, जैसे कि आपसे कई बार पूछा जाता है लुसुंग फेस्टिवल, क्या लुसुंग फेस्टिवल, या फिर नामसुंग फेस्टिवल, ये कहाँ पे मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है सिक्किम में। कहाँ पे? सिक्किम में। ध्यान से सुनते चलिएगा दोस्तों। बोनालू फेस्टिवल, कौन सा? बोनालू फेस्टिवल, ये कहाँ का है? तो ये आपको मिलेगा कहाँ का? तेलंगाना का, तेलंगाना का, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए लोसर फेस्टिवल, लोसर फेस्टिवल कहाँ का है? तो लोसर फेस्टिवल जो है अरुणाचल प्रदेश का। कहाँ का है? अरुणाचल प्रदेश का है, ये भी याद रखिएगा, पूछा जाता है। कौन सा? Losar festival. Wangala festival, Wangala festival कहाँ का है? तो ये मेघालय का है। कहाँ का है? मेघालय का जो है त्योहार वांगला फेस्टिवल, ठीक है, मेघालय, तो ये भी याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा और अगर आपसे पूछा जाएगा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, तो क्या पूछ लिया जाएगा कि बैल पोलम ऑलरेडी पूछा जा चुका है, बैल पोलम, ठीक है, बैल पोलम फेस्टिवल ये कहाँ का है? ये है महाराष्ट्र का, ठीक है, कहाँ का है? महाराष्ट्र का। जो दोस्तों पूछे जा गए हैं वो मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट। हॉर्नबिल, हॉर्नबिल तो दोस्तों बहुत सिंपल। फ्लेमिंगो, फ्लेमिंगो आपसे पूछा जाता है तो फ्लेमिंगो कहाँ का है? आ, फ्लेमिंगो आंध्र प्रदेश का है। हॉर्नबिल फेस्टिवल तो बहुत इजी हो गया। हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है ये कहाँ का है? नागालैंड का है। कौन सा है? नागालैंड का है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए बिहू त्योहार, वो तो बड़ा ईजी है, असम का है, ठीक है। भोगाली, रोंगाली और कोंगाली तीनों यहीं पे छा दोस्तों यहाँ पे ये सारे कुछ आपको फेस्टिवल देखने को मिलते हैं। अगले क्वेश्चन पे बढ़े। अच्छा, आप एक एक चीज और बताइएगा, नौखई फेस्टिवल कहाँ पे मनाया जाता है? ये आपके एग्जाम में पूछा गया था कि नौखई फेस्टिवल जो है ये कहाँ पे मनाया जाता है, सभी लोग बताएंगे कमेंट करके जल्दी जल्दी से। और अभी आपके क्या एग्जाम में पूछा गया था वो भी डिस्कस कर लेते हैं एमटीएस में, ठीक है। उड़ीसा, उड़ीसा जितने लोग उड़ीसा कह रहे हैं ना उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, उड़ीसा में नौखई फेस्टिवल मनाया जाता है। अभी आप लोग के एग्जाम में पूछा गया था कि जो बैसाखी फेस्टिवल होता है, ठीक है, ये किस महीने में मनाया जाता है, किस मंथ में मनाया जाता है। सभी लोग एक बार कमेंट करके बता तो दीजिए दोस्तों किस महीने में मनाया जाता है बैसाखी फेस्टिवल। और जिन लोगों ने अभी तक, देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग लगभग 300 लोग लाइव हैं और जिन्होंने लाइक नहीं किया फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अप्रैल, अप्रैल वेरी गुड, अप्रैल के मंथ में मनाया जाता है, ठीक है, अप्रैल 13-14 को मनाया जाता है। किस राज्य में मनाया जाता है? तो पंजाब और हरियाणा वाला जो एरिया है उसमें आपको ये देखने को मिलेगा। कौन सा त्योहार? बैसाखी का त्योहार देखने को मिलता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किए, मिक्स क्वेश्चन किए हैं फॉर SSC CGL. और इसी तरीके से हम लोग डेली यहाँ पे करेंगे मंडे टू फ्राइडे। कब? मंडे टू फ्राइडे दोपहर को 2 से 3 बजे आप मेरे साथ जुड़ सकते हो और कर सकते हो SSC CGL के लिए सवाल, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं, आपको इसकी पीडीएफ कहां पे मिलेगी? टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे आपको क्या करना है, जाना है, सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook, ठीक है। वहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशंस होते हैं, क्विज होते हैं, आप उसमें जुड़ सकते हो। क्यूआर को स्कैन करके जुड़ सकते हो या डायरेक्टली आप सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर testbook. अगर इससे भी नहीं जुड़ पा रहे हैं तो मैं आपको लिंक दे देता हूं टेलीग्राम का, जिससे आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। तो ये रही दोस्तों लिंक आप लोगों के लिए टेलीग्राम की, ठीक है, जस्ट अ मिनट, और इससे आप लोग आसानी से जुड़ पाएंगे। और ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगी। और किस तरीके से आप लोग यहाँ पे कोर्स अवेल कर सकते हो, बहुत से लोग पूछ रहे थे, तो मैं आपको बता देता हूँ। सिंपली आपको यूट्यूब पे जाना है और यूट्यूब पे जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको चले जाना है super coaching SSC railway by Testbook channel पे, ठीक है। वहां पे जाने के बाद आप जैसे ही, जस्ट अ मिनट, ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे आओगे आपको देखिए यहाँ पे सारी क्लासेस मिल जाती हैं। डेली करंट अफेयर की भी क्लास होती है, तो आप करंट अफेयर पे जुड़ सकते हो डेली। अगर आप नहीं जुड़ रहे हो तो सुबह छः से सात बजे होती है, मंडे टू फ्राइडे होती है, तो इस क्लास में जरूर जुड़ा करिए और उससे आपका पूरा करंट अफेयर जो है, करंट अफेयर वाला पार्ट कवर हो जाता है, ठीक है। और ये लाइव क्लास चल रही है, इसी पे चलते हैं। और जिन्होंने लाइक नहीं किया है सबसे पहले तो क्या करेंगे, वो लाइक करेंगे और शेयर कर देंगे, ठीक है। और जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन को ओपन करोगे, ठीक है, यहाँ पर आपको देखिए मिलेगा testbook super coaching pass. Pass अगर आप ले रहे हो तो आप Gaurav M pass coupon code use कर सकते हो, G A U R A V M P A S S. और सुपर कोचिंग अगर आप यहाँ पे परचेस करें तो इस लिंक को क्लिक करेंगे, डायरेक्टली आप उस वहां पे चले आओगे जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है, ठीक है। इस पे प्राइसिंग पे जाइए, प्राइसिंग पे जाने के बाद आपको अलग अलग जो है दोस्तों यहाँ पे आपको प्लान्स दिए गए हैं, ठीक है, चौबीस महीना, बारह महीना, छः महीना। फिर यहाँ पर आप अप्लाई कूपन कोड कर दीजिए। कूपन कोड क्या अप्लाई करेंगे, Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप इसको अप्लाई करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा और आप अपनी तैयारी भी कर पाएंगे। तो चलिए इस सेशन को फिर यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। होमवर्क जो दिए गए क्वेश्चन उसको ज़रूर कर लीजिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिलते रहें। तो मिलेंगे दोस्तों एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तब तक क्या करेंगे आप, अपना ख्याल रखेंगे, अपनों का ख्याल रखेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे, ठीक है। आपका दोस्त गौरव अभी के लिए आपसे विदा लेता है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।